टोटल टीवी की और सेयायूत मुहला सवा में आपका स्वागत है मैं हूँ विशुजीत ज्छा इस वक्त पहुंचे हैं करावल लगर बिल्हान सवाशेत्र के साधत पूर इलाके में यहां के मुहले के लोग हमारे साथ हैं उन्हीं से पूछेंगे की उनकी क्या राय है सरकार ने कहा है कि इस बार करावल लगर बिल्हान सवाशेत्र में जो बजट तयार किया जाएगा जो खर्च का खाका खीचा जाएगा उसमें यहां के लोगों की भी राय ली जाएगी इन्हीं की राय से बजट तयार किया जाएगा कहां पर पैसा लगे, क्या समस्याय हैं, लोगों से सुनेंगे और कहीं न कहीं कोशिस करेंगे कि जो समस्याय हैं, वो सरकार तक पुहुचे ताकि उनका समाधान भी हो सगे, अमारे साथ तमाम यहां के लोग हैं, RWA से जुड़े हुए लोग भी हैं, उनसे पूसने सर, आप अ सरकार कह रही हैं कि इस वार आप से पूछ कर आपका बजट स्यार किया जाएगा, आप क्या चाहते हैं, आपके लिए क्या होना चाहिए बजट में? समस्या बहुत है टांसपोर्ट की, बच्चे चाहिए लड़कियां, चाहिए बच्चे हैं, चाहिए बोड़े हैं, उनके लिए पबलिक टांसपोर्ट है ही नहीं, तो दूसरा है कि स्कूलों की समस्या बहुत बड़ी है, बच्चे 90-90-101 सेक्षन में हैं, और वो दो निकाल भी दिया गया, तो दुबारा वो वहीं पहुंच जाता है, उठाया नहीं जाता है, शेक्यूर्टी की बात है, यहाँ पबलिक और पुलिस के बीच में कोई तालमेल ही नहीं है, आए दिन चूरियां हो जाते हैं, दिन में भी हो रही हैं, उसको अगर कराय भी जाए यह फायार तो लोज ही नहीं होती, उसे दूसरे रूप में परवर्तित कर दिया जाता है, तो कहने के लिए कुछ है, कुल मिला करके यहाँ कन्वीनियन्स या कोई फैसल्टीज, पबलिक फैसल्टीज है नहीं, सीनियर सिटीजन के नाम पर कोई कुछ ही यह नहीं, पार्क ह कहीं नहीं है, कहीं उनको रूठने बठने की जगय ही नहीं है, तो चाहिए वो बच्चे हों, चाहिए वो यवा हो, कहीं स्कूल नहीं है, तो चाहिए वो बच्चे हों, चाहिए वीवा हो, चाहिए लेडीज हों, चाहिए सीनियर हों, सुबधाओं के नाम पर यहाँ निल ह पुरे नहीं कुछ है यहां के गली बहुत पुराना 1984-83 में लोगों ने कुछ प्लोट ले लिया हाई टेंसन तार के नीचे तो उस समय तो यह उनको बढ़गला के बेच दिया गया कि आप ले लीजिए 10 दिन 15 दिन एक महिने में यह सब हट रहा है लोगों ने अपनी जिंदगी भर की तो हम तो यहीं चाहेंगे कि अपने विधायक से सरकार से कि जो हाइट इंसन वाला है जिसको बहुत गरीव आदमी जिसको उसके नीचे घर बना लिया किसी तरह से अपना जो गर्वा सरकर के पेट काटके अब उनको सरकार अपनी तरफ से कहीं कहीं कुछ हिलाकों में हट भ पेट काटके उन्होंने बनाया है तो सरकारी सोर ध्यान दे और विधायक जी से मेरा यहीं अनरोध है कि इस और बहुत देख उनका हलाकी मिस्राजी का कपिल मिस्राजी का कहना है कि करावल नगर छेत्र को एक आदर्स विधान सभा छेत्र बनाने जा रहे हैं तो हमारा यही आगराव उन से रहेगा कि सोरो भी से ध्यान दे सर आप कहा रहते हैं और नाम भी पहले पताएंगे एक बार नाम पताईएगा और किस गली में रहते हैं मैं विजय कुमार शिशोदिया गली नंबर दो में रहता हूँ अच्छा मैं विधान सभा करावल नगर के आधार पे नीचे और दिल्ली पुलिस के बरावर में इतनी जगे पड़ी हुई है जहां यूनिवेस्टी केंपस केंद्रिय विध्याले लड़कियों का लड़कों का बन सकता है लेकिन पिछले 20 सालों में 15 साल कॉंग्रिस की सरकार रही लेकिन एक भी विध्याले नहीं बन पाया उस सरकार से जनपिर्थी नीदियों से जो ये जमीन बहुत जमीन पड़ी हुई है यहां पर यमनापार उतरपूर्वी केंपस और एक एक लड़कियों के लिए लड़कों के लिए केंद्रिय विध्याले और खजूरी लालबत्ती पर जो हरवक्त जाम लगा रहता है अंडर से जाम की विवर सासे बाइस फूरा मिल सकतर है के करना यह साथ पूल मिघंए तो घर के आगे घर पड़ा रहता है मैं आ में यहां कि अगर के लिकाड़ के चले जाते हैं उठाने निया आते हैं कि यह पिकादर को सेन्यर सीटिजन सी हैं आपको क्या रटा आपके लिए बजट में क्या हो मेरे नाम रादेशाम गुपता है, मैं गली नमबर जो, गली नमबर जो में लाता हूँ, मुझे सबसे बड़ी समस्थ है कि यहां कोई, एंडिस पैंसरी होस्पिटल नहीं है, अगर है धी ड्यार्ट, ड्यार्ट पर वहां नो करते है कि स्थरकार दवाई नी बेज़ी, दवा है इसका अब देख्शू, हमारे यहां पर समस्चाओं को तंबार है, समस्चाओं कोई कमी नहीं है, पहली बात तो यह है कि जो बजनपुरा पीर जहां पर है, वहां पर जो आटो वालों ने जो जाम लगा रखा है, वहां पर पुलिस वाले मंत्री लेते हैं और पूरे रो सब कुछ चालू हुआ है, एक तो यह जाम की समस्चा इतनी बड़ी है, वहां पर कोई निकल नहीं सकता और इतने लफंडर मा खड़े रहते हैं कि बेहन बेटियों को निकलना बड़ा मुस्किल है, समझे, इससे बजट में आप क्या चाहते हैं, हम बजट में यह चाहते है कि जो इस छेतर की समस्चा हैं, जैसे हमारे हैं रोड में रोड जो है करावन गरवाला जाम की बात जो कह रहे हैं भजट में क्या प्राबदान हो सकता है, कि वो चीज़ें सूलच जाए आपके लिए, आपको लगता है कि उससे कुछ निकलने वाला हाल रोड हो जो है, यह कि विदायक हैं, उनको इन चीजों से भली बाती परीचित हैं, तो यहां की समस्या को सुधारना यह तो उनकी जुमेदारी बनती है, हम लोग यहां छेतर में रहते हैं, यहां की जो समस्या हैं, उन समस्याओं से हम भली बाती परीचित हैं, जैसे हमारे यहां पर रोड हैं एक एक साल हो गया इन रोडों को सिवर डना एक साल हो गया आज तक ही इसके रिपेरिंग नहीं हुई जो रोड खुदे पड़े हैं निकलने के लिए रास्ता नहीं है वो रोड बनने चाहिए पानी की निकासी नहीं है वो पानी की निकासी सही होनी चाहिए 11,000 की लाइन यहां से डली हुई है 21 साल बीजेबी का सासन रहा बीजेबी का विधायक रहा सासन तो कांगरिस का रहा तो उसमें जो है वो तार भी नहीं हट पाई सन 2008 में उसका नौ में बजट पास हो गया है हटाने के लिए लेकिन तब भी उसके उपर कोई कार रही नहीं हुई बजट में क्या चाहरे है कि फेर बजट बने जनता की हितकारी बजट हो जो आम जनता के लिए हो हमारा पाबलिक टांसपोर्ट सिस्टम ठीक हो आम लोग जो चांदी चोग नई सड़क काम कर रहे हैं उनको आने जाने का उस्पधा हो रही है एक रुपे की जगह पर चार उप्रम का खर्च हो रहा है इस पर ध्यान दिया जाए और ट्राफिक जो अनकंट्रोल जो भी सड़क है उसको रोक के रखा गया है सबजी लगा दी मार्केट लगा दी दुकान एक खोल दी उसको इंक्रोच्मेंट को हटाया जाए प्रात्मिक कि लोगों से पूछ के तैय होगा कि अगर कही नाले पर कवर नहीं किया गया है तो वह आप की आप डिवान डखेंगे कि यह पहले होना चाहिए क्योंकि इसमें दुरगटना घटती है तो हम तो कोशिश कर रहे हैं और अभी भी करते रहेंगे आगया दयालपुर का नाले क बैट इतना उठ गया कि यहां पानी रुखा पड़ा है आप देख रहे हैं पानी बिल्कुल नहीं चला वह कारण के रहा है कि विदायक ने जो कुछ करना तो कर दिया अभी भी हमने कहा था कि दिल्ली पुलिस पर जो है एक पंप लग जा तो यहां का पानी खिचका हमाँ लेकिन कोई सुनवाई नहीं सभाई की विवस्ता आप देख रहे हैं यहां के साधनों की विवस्ता देख रहे हैं अभी तक टीटी सी का जो है में रोड से कोई आना जाना नहीं है एक दो बश्चल दिया पुब्लिक परिशान है ओटो वाले ददस रुपे लेते हैं यहां वाजन पराशे करावल नगर्स तके जिब के पांच रुपे जो लगने चीह कहा देमाई कि अ कि कि